जाहिंद वंदे मातरम प्यारे सातियों आ चुके हैं एक और जबरदस्त नई वीडियो के साथ कौन सी वीडियो है दोस्तों आपके लिए यह सातियों राजस्तान में मुख्य मंत्री साब ने ऐसी योजना चलाई है जिस योजना के तहट आपको अगर आप घायलों को आस्पताल पहुंचा देते हो कम से कम समय में तो आपको सरकार 10,000 रुपे नगत देगी और आपको प्रसस्ती पत्तर भी दिया जाएगा जी हा सातियों इस योजना के तहट आपको 10,000 रुपे हाथों हाथ दिये जाएंगे और इसमें क्या होता है सातियों कि जैसे हम सड़क पर चल रहे हैं और कोई अक्सिडेंट होकर के गिरा पड़ा है तो उसको हम नहीं उठाते हैं क्यों नहीं उठाते हैं कि साब देखो प उंखे मंतरी साब ने ये योजना लॉंच की है जिसके तहट आपको पैंसे भी दिये जाएंगे और पुलिस भी आपको कोई परेशान नहीं करेगी किसी भी परकार की आप से कोई पूछताच नहीं की जाएगी समझे वो पूरी जानकारी को समझेंगे एकदम आसान और सरल भासा में अभी तक आप नहीं जुड़े हैं चैनल से तो फटा फट से ओमवीर योजना के यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि यहां पर आपको सभी सरकारी योजनाओं की जानकारी दी जाती है चलो शुरू करते हैं नमस्कार सातियों मैं राजेस गुजर स्वागत करता हूँ आप सभी प्यारे सातियों का ओमवीर योजना के यूटूब चैनल में आउजी फटाफट से इसकी ताजा खबर जो आई है उस खबर को भी अमच्ची परकार से समझेंगे इस्क्रीन पर ही आपको सारी चीज़े किलियर कर देंगे उस खबर को जीवन बचाने के लिए किसी के जीवन की रक्षा हो जाए इसलिए इस योजना को लॉंच किया गया है गायल यक्ती को अस्पताल पहुंचाओ और दस अजार रुपे तुरंत पाओ पुलिस भी नहीं करेगी परेशान मिलेगा सम्मान पत्तर जी हां सातियों आपको सम्मान कर दीजेगा हम आपका जवाब जरूर देंगे और योजनाओं से संबन्दी जो भी खबरे आती हैं सिदी की सिदी ओमवीर योजना के टेलिग्राम पर डाल दी जाती हैं तो आप सभी योजनाओं की जानकारी के लिए टेलिग्राम को भी जोइन कर लें क्योंकि वहीं पर आपको खबरे और नोटिफिकेशन दिये जाते हैं साथियों उनको आप आराम से यहाँ पर पढ़ सकते हैं देख सकते हैं ठीक है साभ अब आज़ाओ इसकी फटा-फट से ओफीशियल जो खबर आई है उस खबर को मश्ची परकार से समझ लेते हैं यह रही साथियों ओफी केस यह है कि राज्य में सडख दुगतत्णाओं में होने वाली मर्तिव दर को कम करना, यानि कि साथ यों इसमें आपकी जो एकसीडेंट होते है उन मामलों के केस कम हो जाएंगे, क्यों कि एकसीडेंट में क्या होती है? मर्तिव हो जाती है, कैसे होती है साब? कोई सब जाएंगा बगलम देख देकर रीलोर बनाऊंगा रीला बनाऊंगा कोई वीडियो बनाऊंगा उन्हें देखता है रिंगा खून बैतो रहेगो पड़े रहेगो बिचारों कोई को नठाव है के सोचिंग आ रहे है ना साप पुलिस माने ले जाएगी फिर पूछ बाटे पुलिस का उड़े गिरप्त में रांगा पुलिस माने हर तरह प्रेशान करेगी फौण करेगी बात करेगी कब हुआ था कैसे हुआ था एकसिडेंट किसने किया था देखा था कि आपने कैसे मिला आप क्यूं लेके आए हो आपका कोई जान पहचान का है क्या अगेरा वगेरा सत्तर तो फान होगा साब मारी जानने ऐसे बढ़िया में तो चलाए जावाँगा मारा रस्त है माने को नठानों साविया ये समझ चाहें थी साब इसको देखते हुए सरकार ने ये निर्देश जारी किये हैं ये आदेश जारी किये हैं कि ऐसे तो मोते हो जाती है इंसानों की और ऐसे कौन किसकी मदद करेगा फिर क्योंकि वो तो ड्रा हुआ रहेगा कि मेरे को वहाँ कोर्ट में जाना पड़ेगा पेस्टी देने पड़ेगी सोता उफान करने पड़ेगे लेकिन अब ऐसा कुछ भी नहीं करना है आपको सीधा क क्या करना है अगर कोई भी घायल यक्ति है कोई फी इन्सान है ईकुए बच्चा है बुजुर्ग है कोई भी है भई किसी भी कारण से घायल हुआ उसके आप मदद करिये, उसको आप हो असपाटाल पहुंचाई, कम से कम समय में असपाटाल पहुंचाई ताकि उसका जीवन بचाया जा सके। आपको कोई वहाँ पर पाबंद करेगा ठीक है साब मुखे मंत्री आयुस्मान जीवन रक्षिया योजना लागू हुई सड़क हाथसे में गंभीर घायल यक्ति को अस्पताल पहुंचाने पर राज्ये सरकार देगी यह है 22 अगस्त की खबर साथियों 22 अगस्त दो हजार चोबीस की और 24 अगस्त की भी हम अच्छी परकार से आपको दिखाएंगे और यह जो है आपको यह खबर कहां पर मिलेंगी साथियों यह जो भी योजना उसे सम्मदित खबरे आती हैं सीदी की सीदी टेलीगराम पर डाल दी जाती है तो आप सभी साथी ओमदीर योजना के टेलीगराम से भी जुड़ जाएं ये जो खबर है ये आप देख रहे हैं ये है 24 अगस्त 2024 की दैनिक बासकर की खबर है गायल को अस्पताल पहुंचाने पर मिलेंगे 10,000 रुपे अलवर की खबर है राज्य सरकार ने मुख्य मंत्री आयुस्मान जीवन रक्षया योजना लागू की है यह योजना सडक दुर घटनाओं में जीवन रक्षया के लिए घायल यक्ति को कम से कम समय में गोल्डन ओवर यानि कि इतने जल्दी पूचाओ कि भाई उसकी जयान तो इसको इस परकार से थोड़ा कर दो ठीक है CPR तो देना नहीं आता है वैसे आपको अगर किसी को आता है तो वो भी दे भई सांस वगरा नहीं मिल रहा है तो सांस वगरा दे दे उसको ठीक है इस परकार से आप थोड़ा बहुत उपचार वहां कर सकते हैं और तुरंत उसको ज जल्दी से जल्दी उप्चार उपलब्द कराने के लिए अतीरिक्त प्रादेशिक परिवहन अधीकारी इंदू मीना ने बताया कि दुरगटना में गायल यक्ति को नजदी की होस्पीटल में या ट्रोमा सेंटर में पोँचाने वाड़े भले आदमी को 10,000 रुपे की दिया जाएगा योजना का किरियान वयन चिकिट्षा एवं स्वास्ते विभाग के मध्यम से होगा ये है पूरी की पूरी जानकारी साथियों I hope आप अच्छे से समझ गये होंगे पूरी जो जानकारी मैंने आपको बताई है ये आपको टेलीग्राम के उपर मिल जाएगी आप सभी साथी देख सकते हैं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ यारा प्यारा रिष्टेदारां के साथ मिल बाड़ा बैठ बाड़ां की साथ सब की साथ हैं वीडियो ने सेयर कर दो कोई ना कोई तो या वीडियो से लाब ले सके और किसी यक्ति की जिंदगी बचा सके आई होप आप अच्छे से समझ गए होंगे वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर कर देना चैनल पर पहली बार आए है तो विश्वास के साथ आप सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि देश में जितनी भी योजनाए निकलती है तमाम सरकारी योजनाओं की जानकारी हम आपको देते रहते हैं और एक दमासान और सरन भासा में समपूर जानकारी के साथ आपको समझाते रहते हैं जूड़े रहने के लिए आपका बहुत भहुत धन्यवाद फिर मिलूँगा एक और जबरदस्त ऐसे ही वीडियो के साथ तब तक के लिए सभी पहरे साथियों को जय हिंद जय भारत